विश्व विद्यालय बताएंगे मोटे अनाच के फाइदे कॉलेजों में चलाए जाएंगे जागरूकता अभिया मिलेट्स को दुनिया में पहचान दिलाने के लिए सरकार कई कार्यक्रम कर रही है हमारे देश में बाजरे के सेवन और खेती के महत्व को जानना चाहिए UGC ने शिक्षन संस्थानों से कहा है कि वे स्टुडेंस में मोटे अनाच के प्रती जागरूकता लाने के लिए विभिन कार्यक्रम करें सरकार की इस मुहिम को आगे बढ़ाने में युवाओं की बड़ी भूमिका है इससे किसानों को भी नई दिल ली देश के उच शिक्षन फाइदा होगा भुपेंडर, शर्मा-at-timesgroup.com संस्थानों में स्टुडेंस को मिलेच यानि मोटे अनाच के फाइदों के बारे में बताया जाएगा शिक्षा मंत्राले ने शिक्षन संस्थानों में मिलेच से जुड़ी गतिविदियों की थीम तयार की है इसके आधार पर संस्थानों में विभिन कार्यक्रम चलाए जाएँगे विश्विद्याले शिक्षन ने सभी विश्विद्यालेों से पर अनुदान आयोग, UGC, मिलेच से जुड़े कार्य करने को कहा है मोटे अनाच को दुनियाभर में UGC ने कहा, संस्थान सरकार ने साल 2023 को जागरूकता घोशित करवाया है भारत अभियान चलाएं UGC के अध्यक्ष प्रो M. जगदीश कुमार ने कहा कि भारत में बाजरे का इस्तिमाल लंबे समय से किया जाता रहा भारत की पहल पर संयुक्त राश्ट्र महासभावर्ष 1YM2023 की घोशना के साथ जुड़ा हुआ है मोटे अनाच से सेहत को कई फायदे हैं भारत में बाजरे की खेती है हालांकि बाजरे पर वैश्विक की ओर से 2023 को अंतराश्ट्रिय बाजरा के लिए अनुकूल जलवायू है चातरों को पहचान दिलाने के लिए केंदर इंटरनेशनल मिलेट या अपनी जीबीस की अध्यक्षता के दौरान भी इसे प्रमुक विशय के रूप में पेश कर रहा है सरकार मोटे अनाज को लोगप्रिय बनाने के लिए देश और विदेश में कई कार्यक्रम कर रही है भारत मोटे अनाज का प्रमुक उत्पादक देश है जिसमें जवार, बाजरा, रागी और छोटे बाजरा के साथ साथ कंगनी, कुटकी या छोटा बाजरा शामिल है वैश्विक रूप से बाजरे की प्रासंगिकता बढ़ रही है, शिक्षन संस्थान भी सरकार की इस मोहिम के साथ जुड़ रहे हैं